एक लड़की जिसका नाम निधि है, दिल्ली पुलिस मीडिया के सामने अचानक उस लड़की को वारदात के तीन दिन के बाद लाती और बयान दिलवाती है। बयान से साफ समझ आता है कि दिल्ली पुलिस अपनी छवि को बचाने के लिए, भाजपा के नेता को बचाने के लिए निधि को आगे करके इस तरह के बयान दिलवा रही है कि पूरी तरह से मृत पीड़िता का चरित्र हनन हो रहा है। सवाल जो अपराध हुआ उस पे नहीं, अपराधियों पर नहीं, मृतक पीड़िता पर उठाए जा रहे हैं। परिवारजन बोले हमें नहीं पता कौन है यह निधि, जिसे दिल्ली पुलिस का सबके सामने लाकर सीधा सीधा पीड़िता का चरित्र हनन कर रही है। राजधानी दिल्ली लगातार शर्मसार हो रही है। कौन लोग जिम्मेदार हैं, किनकी जवाबदेही बनती है? जिनकी जिम्मेदारी निर्भया के समय 2012 में थी, किसका इस्तीफा मांगा था? दिल्ली की मुख्यमंत्री का मांगा था। तो आज 2022 दिसंबर में अगर ये वारदात होती है तो आज दिल्ली के मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना चाहिए या नहीं, अपनी जिम्मेदारी के तहत। उस समय देश के प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का इस्तीफा मांगा गया था, देश के गृह मंत्री का इस्तीफा मांगा गया था, पुलिस कमिश्नर का इस्तीफा मांगा गया था। और उस समय जो सड़कों पर थे आज वो सत्ता में है, लेकिन ना वो इस्तीफा मांग रहे हैं ना वो दे रहे हैं। वो सिर्फ पीड़िता को बदनाम करने का, अपराधियों को, भाजपा के नेताओं को बचाने का काम कर रहे हैं। ये पहली बार नहीं हो रहा। उत्तराखंड की अंकिता भंडारी को भी मत भूलिएगा, भाजपा का नेता शामिल था, इसलिए अंकिता भंडारी के मामले में को दबाने की, भाजपा के नेता को उसके रिजॉर्ट में हुई इस जघन्य अपराध को ढकने की भाजपा ने कोशिश की। आज भाजपा मात्र इसलिए खामोश है क्योंकि उनका नेता इसमें शामिल है।